हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले pf से संबंधित एक और जानकारी। दोस्तों अगर आप अपना pf withdrawal form भर रहे हैं, online सर्विसेज ऑप्शन पर क्लिक करके जैसे ही आप अपना विड्रॉल फॉर्म भरते हैं जिसमें ऑप्शन आता है इकतीस उन्नीस ten C and ten D का ऑप्शन क्लिक करते हो तो आपके सामने यह एरर आ रहा होगा। बहुत लोगों के साथ यह एरर आ रहा है, तो इस एरर का मैं सॉल्यूशन आपको बिल्कुल देने वाला हूं। तो आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो के अंत तक आपको पूरा बने रहना है, वीडियो स्किप मत करना, नहीं तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। और आप इस एरर को सही कर सकते हो खुद से, खुद अपने मोबाइल की सहायता से, स्मार्टफोन की मदद से।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
उसके लिए सबसे पहले आपको E P F O type कर देना है और आप गूगल का इस्तेमाल भी कर सकते हो, आप क्रोम ब्राउज़र का भी इस्तेमाल करके आप E P F O type कर देना है और आपको इस ऑप्शन पर चले जाना है uan जहाँ पर लिख रहा होगा। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया है तो आपके सामने ये कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाता है। नेट की स्पीड पर यह डिपेंड करता है कि आपका नेट कितना स्पीड से चल रहा है। अब आपको कोने में थ्री डॉट दिख रहा होगा, इस कोने में आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है इस जगह पर, और यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट मोड को चुन लेना है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा चौकोर के पास एक डेस्कटॉप साइट मोड लिखा हुआ है। तो चलिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया है और आपके सामने यह कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाता है। डेस्कटॉप साइट मोड को इसलिए चुना जाता है ताकि आपका मोबाइल कंप्यूटर की स्क्रीन की तरह काम करे और कभी एरर ना आए। तो चलिए आपको यहाँ पर uan number डाल देना है, password डाल देना है, ये कैप्चा जैसा नज़र आ रहा है सेम इसमें ना यहाँ डाल देना है बॉक्स में और साइन इन पर क्लिक कर देना है। मैं हरदम यह बताता हूँ आपको कैसे डालना है, तो आप अब तक सीख गए होंगे। तो चलिए अगर आपको नहीं पता है तो इसका एक मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा, पूरा प्रॉपर समझाऊंगा कि यहाँ पर uan password कैसे डालते हैं, कैसे साइन इन करते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से अपना साइन इन करके आपको दिखा देता हूँ डालने के बाद। जैसे ही आप साइन इन होते हो तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार इंटरफेस आ जाता है। तो आपको यहाँ से यह चौकोर को हटा देना है, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ एक क्रॉस का निशान होता है, इससे इसको हटा देना है, बैनर सा आ जाता है जो। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा online सर्विसेज, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर ऑप्शन आते हैं आपके सामने फॉर्म भरने वाले विड्रॉल के, और आप यहाँ देख सकते हो ये ऑप्शन आ गया क्लिक करते के साथ ही। और आपको यहाँ पर जो क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस टेन से टेन डी दिखता है, जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर रहे हो इस समय बहुत से लोगों के आ रहा है यह एरर, जो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ क्लिक करते के साथ ही। आप यहाँ देख सकते हो ये एरर आ गया है। मैं इसको आपको जूम करके दिखाता हूँ सही तरीके से यह एरर आ चुका है। और अब आप इसको ध्यान से देख लीजिए, एरर में जो लिखा होता है वह क्या बोल रहा है, मतलब कि यह बोल रहा है कि आपको हिंदी में पहले मैं बता देता हूँ। यह बोल रहा है कि आप अपना बैंक की जो के वाई सी है उसको दोबारा करिए। मतलब कि सीधा सीधा बोल रहा है कि आपका जो बैंक की के वाई सी है वहाँ पर आपकी बैंक की के वाई सी नहीं हुई है और आपके ये बोल रहा है कि नई के वाई सी आप करिए। मतलब कि अब आप बोलोगे कि हमारी के वाई सी तो ऑलरेडी हुई हुई है उसके अंदर पहले से और अप्रूव्ड भी है और हम दो तीन बार हमारा pf का पैसा विड्रॉल भी कर चुके हैं। आपके अंदर यह क्वेश्चन बहुत लोग सोचते हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ epfo ने बहुत बड़ा एक अपडेट किया है। अगर जिसके बैंक अकाउंट के अंदर जो उसके uan और pf में जुड़ा हुआ है बैंक अकाउंट और उसके नाम में थोड़ा सा भी मिसमैच है तो आप देख सकते हो उसका जो आपका जो फादर नेम होता है बैंक के अंदर, आप देखना कॉपी को, जो पासबुक होती है उसकी मैं बोल रहा हूँ, पी आपके जो बैंक की पासबुक होती है उसकी मैं बोल रहा हूँ, उसके अंदर देखना आपका खुद का name और आपका जो आपने आपका फादर नेम लगाया है उसको देखना, चेक करना सही तरीके से। कहीं आपके बैंक अकाउंट के अंदर नाम के अंदर कहीं कुछ अलग से तो बैंक ने नहीं लगा रखा। मैं आपको जूम करके इसको दिखा देता हूँ। यहाँ आपको मैं समझाने के लिए एक आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं, शायद आप इसको देख पा रहे होंगे। मैंने एक गोले के अंदर तीर के निशान से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर एक जो लिखा हुआ है इन्हों के नाम में, यहाँ पर एम आर अलग से बैंक ने लगा दिया है। तो आप समझ चुके होंगे कि एम आर लगाना आपके लिए कितना नुकसानदायक हो गया है। बैंक की यह गलती होती है, आपकी कोई गलती नहीं होती है। और इन्हों का जो नाम है वह पीछे की तरफ प्रॉपर आ रहा है, जैसा Aadhaar card में इन्हों का नाम है सेम ऐसा ही आ रहा है, लेकिन जो इनके आपके नाम के आगे एम आर लगा हुआ है वही इन्हों का सही नहीं है। मतलब कि इसी प्रॉब्लम के कारण इनका जो बैंक की के वाई सी है जो इनके pf में हुई है, तभी जाके इनको यह epfo ने अपडेट कर कर वर्जन को इनको एक एरर दिया है ताकि यह अपनी बैंक की के वाई सी सही दोबारा कर सके। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और अवगत करा देता हूँ, जो आपके आ, महिला होती है उन्हों जो उनका जेंडर के अनुसार होता है, जैसे जेंडर होता है मेल फीमेल अदर, तो उसके अनुसार यहाँ पर एम आर मिस्टर गने से उसमें चांस मैंने देखा है बहुत से उसमें श्री और लगा देते हैं। तो आपको ये नोटिस करना है, आपको चेक कर लेनी है अपनी पासबुक pf आपके जो सॉरी बैंक की बैंक की पासबुक को चेक कर लेना है, जो आपने उस बैंक को आपके pf या uan के साथ जोड़ रखा है उसको एक बार दोबारा आपको चेक करना है, कहीं आपके एम आर श्री मिस्टर तो नहीं लगा रखा है। और आपको पता लग गया होगा, ये मैसेज भी लगा के रखते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा। अब इसका सॉल्यूशन सुन लीजिए, आपको करना क्या है। आप जैसे ही बैंक के अंदर आपको जाना है, अपना Aadhaar card लेकर, अपना पैन कार्ड लेकर और आपकी जो बैंक की कोई आपकी जो पासबुक है उसको लेकर जाना है। और आपको अपना जो भी आपका बैंक है उसके बैंक के जो बैंकर होते हैं, कर्मचारी होते हैं, जो आपका एंट्रियाँ करते हैं या आपके बैंक की पासबुक का पैसा जो आपका मतलब कि जमा करते हैं, जो भी क्रिया करते हैं, बैंकर की मैं बात कर रहा हूँ, बैंक के अंदर जाके आपको मिल लेना है। आपको बैंक में जाकर मिल लेना है और बोलना है कि सर मेरे Aadhaar card में या मेरे pf मेरे जो पैन कार्ड है उसमें नाम यह है और मेरा जो बैंक है उसकी के उसके जो बैंक का जो पहले वाला फ्रंट होता है उसके अंदर जो मेरा name है उसके अंदर अलग से आपके बैंक के द्वारा मिस्टर मिसेज या श्री लगा दिया गया है, तो प्लीज़ इसको आप हटा दीजिए। और मैं इसका जब आप हटा दोगे तो इसकी के वाई सी दोबारा मेरे pf अकाउंट में करूंगा, क्योंकि मुझे मेरे pf का पैसा निकालने में दिक्कत आ रही है। तो आपको समझ में आ गया होगा। तो आपको बोलना है तो बैंक आपसे बोलेगा कि ऐसा कोई प्रोसेस नहीं है कि मिस्टर मिसेज या श्री के कारण आपका बैंक की के वाई सी गलत हो जाती है। तो आपको उनसे रिक्वेस्ट करना है, सर हाँ इसके कारण ही हमको एक एरर आता है हमारे जब pf withdrawal form भरते हैं और हमारा बैंक की के वाई सी को वो दोबारा करने के लिए बोलता है। तो आप प्लीज़ जो मेरे Aadhaar card में या मेरे पैन कार्ड में जो name है सेम, आप प्लीज़ इसको दोबारा एक प्रिंट में, आप जो पासबुक के ऊपर एक प्रिंट होता है जिसको हम पर्टिकुलर प्रिंट भी बोलते हैं, जिसमें आपका name, detail, I F S C code, account number वगैरह सभी आते हैं, आपका एड्रेस वगैरह, बैंक का जो आपका एड्रेस है वो सब कुछ छपा होता है, तो वह आपको एक बार दोबारा आपको प्रिंट करवा लेना है। समझ में आपको शायद आ गया होगा, आपको एक बार प्रिंट करा लेना है। जैसे ही आप प्रिंट करा लोगे तो उसके बाद आपको चेक करना है दोबारा आपका जो नाम है उसका आगे एम आर श्री या मिस्टर मिसेज तो नहीं लगा रखा है, आपको समझ में आ रहा होगा। तो उसको जैसे ही आपका सही हो जाता है तो फिर दोबारा आपको करना क्या है, आपको उसको घर आने के बाद में आपको फिर आपके अगर आपको आता है खुद के mobile से आप अपनी के वाई सी कर सकते हो, और अगर आपको नहीं आता है तो आप मेरे चैनल पर चले जाना SANU GODIYAL, और आप यूट्यूब चैनल पर जाने के बाद में मेरे पे आप देख लेना कि बैंक की के वाई सी कैसे करें, तो आपको समझ में आ रहा होगा। तो बैंक की के वाई सी आप अपने खुद से आराम से कर सकते हो। अगर आपको नहीं होता है तो आप किसी भी साइबर जो काम करते हैं, शॉप, ऑनलाइन शॉप काम करती है, उन्होंने पास आपको चले जाना है और आप अपने उनसे बोल देना है कि मेरी बैंक की के वाई सी प्लीज़ आप कर दीजिए। जो उनका चार्ज होता है वह वह ले लेंगे आपसे और आपकी बैंक की के वाई सी को दोबारा वह जोड़ देंगे। तो वह के वाई सी आपकी आपकी कंपनी के पास जाएगी। जैसे ही वह आपकी कंपनी के पास जाएगी तो आपको वह अपना आपकी अप्रूव्ड हो जाएगी। आपका जो employer है उसको कुछ दिनों बाद उसको अप्रूव्ड दे देगा और वह अप्रूव्ड हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से बस मुझे आपको यही अवगत कराना था, जो आपको ये एरर आ रहा है तो इसका सॉल्यूशन आपको मिल गया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।